नमस्कार दोस्तों, स्वागत है डिजिटल Solutions में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे आपके मोबाइल पे notification आते रहती है इस तरह से, और इसको आपको कैसे बंद कर सकते हैं। अनवांटेड notification को आप कैसे अपने मोबाइल पे बंद कर सकते हैं, क्या प्रोसेस आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमको चले जाना है ये ऐप ऐप स्टोर में और इस एप्लीकेशन को मुझे करना है डाउनलोड। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप इसे डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी ऐप है, ज़्यादा आपकी डेटा भी नहीं यूज़ करता है, ना ही आपको प्राइवेसी का कोई ख़तरा है इस पर, ठीक है। तो सबसे पहले इसे कर लेना है मुझे डाउनलोड, ठीक। तो मैं डाउनलोड कर ले रहा हूँ, यानी कि ये इंस्टॉल हो रहा है एक तरह से। और उसके बाद मुझे करना है ओपन पे क्लिक, तो मैं कर दे रहा हूँ ओपन पे क्लिक, ठीक है। जब मैंने ओपन पे क्लिक किया तो यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन है, नेक्स्ट पे किया, फिर नेक्स्ट पे मुझे क्लिक करना है। तो ये मुझे बोल रहा है परमिशन देने के लिए, मैं अलाउ कर दे रहा हूँ। फिर से परमिशन देना है, तो यहाँ से मैं सेटिंग में जा कर के अब दे रहा हूँ परमिशन इसको, ठीक है। तो इसको मुझे ओपन कर देना है नोटी सर्वर को। तो मैंने इसे कर दिया है ओपन। अब मुझे जाना है बैक, बैक जाने के बाद फिर कर देना है नेक्स्ट और गेट। यहाँ पे अब देख लीजिए ये सारा एप्लीकेशन आ गया। अब जिस एप्लीकेशन का मेरा notification आ रहा है उसको मैं कर दे रहा हूँ बंद। तो इस तरह से चुन चुन करके आप सारे एप्लीकेशन या फिर जिस एप्लीकेशन का आपको चाहिए notification उसको आप रख सकते हैं, बंद कर सकते हैं। आप सारे notification चाहें तो आप बंद कर सकते हैं ताकि आपको परेशानी नहीं हो। आप बार बार notification आते रहता है और साउंड्स करते रहता है, तो इस तरह से प्रॉब्लम भी आपको होता होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप कर लीजिए बंद। अब बंद करने के बाद मुझे क्या करना है, अब गेट स्टार्ट गेट स्टार्ट पे मुझे क्लिक कर देना है। मैंने कर दिया गेट स्टार्ट। अब यहाँ से क्या होगा कि एक भी notification जिसको मैंने बंद कर दिया है उसका नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर ये नहीं आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल पे notification को कर सकते हैं बंद। तो कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा। अगर आपको पसंद आया तो कीजिए लाइक शेयर सब्सक्राइब और थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।